येन तत्साधनेनाशु शुद्ध्यत्यात्मा विशेषतः। शिवप्राप्तिर्भवेत्तात सदा निर्मलचेतसः। प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने रविवार के कार्यक्रम में विश्लेषण जन्म कुंडली का। इस कार्यक्रम के अंतर्गत ये वो कार्यक्रम है जो मैं आप लोगों के द्वारा भेजे गए कमेंट से चुनता हूं और इस सप्ताह मैंने जिनकी कुंडली चुनी है, इन्होंने लिखा, मैं पिछले दो साल से आपका नियमित कार्यक्रम देखती हूं और आपकी रेगुलर दर्शिका हूं, पर अभी तक आपने मेरी कुंडली नहीं देखी है। इस बार इनका नाम है at the rate Simrandeep Kaur, इनकी आईडी है। डेट ऑफ बर्थ इन्होंने भेजा है पंद्रह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठासी, रात को ग्यारह बज के पचपन मिनट, जलंधर पंजाब से ये कुंडली आई है। इन्होंने अपने सीए के बारे में पूछा है प्रश्न, और ये तुला लग्न की कुंडली है। शनि और मंगल धन भाव से एक घर आगे, मंगल का धन भाव में जाना और इस कुंडली के पंचमेश और चतुर्थेश के साथ बैठना ठीक होगा। सूर्य बुध और चंद्रमा का सूर्य से पीछे जाना, बुध और चंद्रमा का थोड़े कमजोर, हालांकि फिर भी एक प्रकार का योग बनेगा जो इनको धनवान बनाएगा। सप्तम भाव के गुरु अकेले हैं, राहु और केतु से प्रभावित हैं क्योंकि केतु की दृष्टि है। बुध और चंद्रमा जन्म कुंडली में व्यक्ति को सुखद एहसास कराएंगे और व्यक्ति को संपत्तिवान बनाएंगे। शुक्र उच्च के बैठे हैं, गुरु मित्र की राशि में, मंगल और गुरु का परिवर्तन, ये शिक्षकीय योग और कई बार व्यक्ति को धन से जोड़ करके काम करने वाला, मार्केटिंग पॉलिसी से जोड़ करके धन कमाने वाला और कई बार व्यक्ति को आ, मेहनत करके किसी भी चीज को प्राप्त करने का बल लग जाता है। शनि और मंगल का तीसरे भाव में बैठना व्यक्ति को धनवान बनाएगा, पर मेहनत करने के बाद। अब आसानी से आपको कोई भी काम नहीं मिलता और मेहनत बहुत ज्यादा करनी पड़ती है किसी भी चीज को पूरा करने के लिए। इस कुंडली में अभी दशा राहु की वैसे भी चल रही है और आपका चंद्रमा कृष्ण त्रयोदशी का है जो आपसे प्राइवेट नौकरी या प्राइवेट काम करवाएगा। शिशिर ऋतु में जन्मे हैं, उत्तरायण में जन्मे हैं और सोमवार को जन्मे होने से ये कुंडली शुद्ध है, परिपक्व है और शांत है, झगड़ालू नहीं है। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में जन्मे होने से कुछ न कुछ हद तक आसान बनेगा काम। सूर्य इस कुंडली के लिए बहुत अच्छे होते हैं, शुक्र इस कुंडली के लिए बहुत अच्छे होते हैं, शनि इस कुंडली के लिए अच्छे होते हैं। पंचम भाव में सूर्य और राहु का बैठना विवाह में विलंब का योग बनाता है। द्वितीयेश का शनि के साथ बैठना विवाह में विलंब का योग लगाता है। गुरु का प्रभाव लाभ, गुरु के लिए लग्न और गुरु का प्रभाव शनि मंगल को देखना व्यक्ति को धन से जोड़ करके काम करने वाला, सीए, बैंकिंग, फाइनेंस और कई बार मार्केटिंग पॉलिसी तैयार करने वाला बनाता है। हालांकि गुरु और चंद्रमा आपकी कुंडली में केंद्र में हैं, पर चंद्रमा के पास बल कमजोर है, पक्ष का बल नहीं है। इस वजह से इस कुंडली के सारे ही ग्रह कमजोर हो रहे हैं। इस वजह से हमें भगवान की नित्य आराधना करनी चाहिए, ग्रंथों का अध्ययन करना चाहिए, अपने मन को व्यवस्थित रखना चाहिए, आसानी से किसी की बातों में नहीं आना चाहिए। नवमांश कुंडली में चंद्रमा केंद्र में, शनि शुक्र की राशि में, शुक्र अपने भाव को देख रहे हैं, गुरु और मंगल का तीसरे भाव में जाना सामने वाले को रिलायबल बनाता है। पर यहां राहु का प्रभाव और जन्म कुंडली में बुध का पंचम भाव के अधिपति होकर के छठवें भाव में शत्रु के घर में बैठना, नौकरी पेशा करने वाला पति मिल सकता है, पर वो भी उम्र के आधार पे उम्र में थोड़ी अंतर की स्थिति बनेगी। विवाह अगर करना हो तो आप अपने जन्मस्थान से अगर विवाह करें तो उत्तर दिशा की तरफ विवाह करें। मीन राशि, मकर राशि और मकर राशि के जातकों से और लग्न के जातकों से विवाह किया जा सकता है। विवाह के योग इस कुंडली में 2024 के जनवरी से आ रहे हैं। गुरु आपकी कुंडली में मेष राशि में है, अश्विनी नक्षत्र के चंद्रमा से केंद्र में, बुध से केंद्र में, और गुरु के ऊपर किसी पापक ग्रह में से केतु की दृष्टि है जो पति को धार्मिक और बुद्धिमान बनाता है। लेकिन परेशानी यह है कि वो राहु और केतु के संपर्क में है तो तार्किक भी होगा और हठी भी होगा। इस कुंडली के लिए धन भाव के अधिपति का पराक्रम में जाना ठीक नहीं होगा। इस कुंडली के लिए मंगल मारकेश होते हैं और उस भाव के अधिपति अगर जन्म कुंडली में मंगल से देखे जा रहे हैं तो कुछ हद तक देर से ही सही पर धन मिल जाएगा, लेकिन मेहनत बाकी रहेगी। सूर्य के साथ पंचम भाव में जाना, व्यक्ति प्रेम करता तो है पर उतना मिलता नहीं है, प्रेम देता है पर उसमें मिलता नहीं है। संतति का सुख है क्योंकि गुरु केंद्र में है, पंचमेश पंचम को देख रहे हैं, गुरु मंगल का योग परिवर्तन का राजयोग बनाएगा। हालांकि इस कुंडली के लिए ना तो गुरु अच्छे होते हैं ना तो मंगल, इस वजह से इनकी दशाओं में हमें अपने स्वास्थ्य, अपनी आयु, अपनी बुद्धि, अपने बल और पराक्रम को और छोटे भाई बहनों का सुख भी थोड़ा सा बाधित होता दिख रहा हूं। अभी तत्काल 2025 के जनवरी तक अगर हो सके तो एक lajwart धारण करिए और जितनी जल्दी हो सके आपके लग्नेश छठवें भाव में नौकरी के योग हैं, आप नौकरी करिए, लेकिन चंद्रमा के कारण वो मुश्किल है, इस वजह से जितनी जल्दी हो सके कोई भी काम मिल रहा हो उसको पकड़ लेना चाहिए। इतनी सारी चीजें इस कुंडली में शनि, मंगल और चंद्रमा ठीक है षडबल के आधार पे, लेकिन शनि का ठीक होना ठीक है क्योंकि पंचमेश है, कम से कम शनि से दृष्ट हो रहे हैं, कारक ग्रह अगर गुरु से दृष्ट हो रहा है तो खराब तो नहीं होगा। गुरु मंगल का परिवर्तन योग बहुत बढ़िया रहेगा। आगे आने वाली है गुरु की दशा जो आपको और भी ज्यादा बेहतर करवा करके बेहतर परिणाम दे सकती है। गुरु की दशा इस कुंडली के लिए अच्छी हो सकती है। चंद्रमा को बल देना होगा, मंगल को बल देना है, बुध ठीक है, गुरु को बल देना है, शुक्र ठीक है इस कुंडली के लिए, जो इस कुंडली के लिए सर्वाधिक योग कारक है। इस कुंडली में धन, मान, पद, प्रतिष्ठा और सांसारिक सुख बहुत अच्छा रहेगा। नियमितता इस कुंडली की बहुत अच्छी है। चंद्रमा इस कुंडली के लिए ठीक है, बुध इस कुंडली के लिए ठीक है माता के सुख के लिए, पिता माता के स्वभाव और सुख के साथ उनका सहयोग मिलता है, माता से निकटता ज्यादा रहती है। पिता के स्वास्थ्य में कभी-कभी परेशानी देखने को मिल सकती है, हालांकि पिता का कारोबार और पिता का सुख इस कुंडली के लिए बहुत अच्छा रहेगा।
लग्नेश का उच्च का होना, बुध और चंद्रमा का शुभग्रह होकर के सम संख्या की राशि में बैठना, शनि और मंगल जैसे पापग्रह का तीसरे भाव में जाना अच्छा होता है और यहाँ पे शनि और मंगल का प्रभाव मेहनत करने पे थोड़ा विवश करेगा। पंचम भाव में सूर्य और राहु का बैठना और पंचमेश का पंचम को देखना अच्छा होगा। शनि की दृष्टि जन्म कुंडली में बन रही है पंचम भाव पे, शनि की दृष्टि सातवीं भाग्य भाव पे, शनि की दृष्टि दसवीं बारहवें भाव पे। धन देना लेना कम करना चाहिए, बचा करके धन बचाने की कोशिश करिए, ये बात मैं इतना कह सकता हूं। इस कुंडली के लिए आपको अगर मैं और बता दूं, ये कुंडली व्यवहारिक रूप से बहुत अच्छी है, स्वभाव के रूप में और अपने विचारों के रूप में कोई बदलाव की आवश्यकता नहीं है, बस आप जिद्दी मत होइएगा। ये कुंडली धन और बचा सकती है, दूसरों के मामले में सोच करके अपनी तकलीफों को बढ़ाने की कोई आवश्यकता बहुत ज्यादा नहीं है। अपने आप को बैलेंस करिए क्योंकि चंद्रमा पहले ही कमजोर है। ये कुंडली मेहनती है, अपने जन्म स्थान से भी आप धन कमा सकते हैं और दूर जाकर के भी अच्छा खासा कमा सकते हैं। ये कुंडली नौकरी करेगी तो बहुत अच्छा रहेगा, व्यापार इस कुंडली का बिल्कुल ठीक नहीं है, लेकिन प्राइवेट नौकरी इस कुंडली का बहुत अच्छा है। इस कुंडली में रिसर्च और भी बढ़ा सकते हैं। बल भगवान को गणेश जी की पूजा, गणेश चतुर्थी का व्रत आप कर सकते हैं। करियर में थोड़ी बहुत अनएस्टेब्लिशमेंट रहेगी। आपकी कुंडली में चंद्रमा दशम स्थान को देख रहे हैं, वो कई बार अनएस्टेब्लिशमेंट देते हैं और कई बार व्यक्ति काम बदलता रहता है, लगातार वो काम के दबाव में भी रहता है। अपने लाभ को और भी ज्यादा सुदृढ़ करने के लिए सूर्य की उपासना करिए, श्री आदित्याय नमः का जप करिए, आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करिए, गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ करिए, गणेश संकट नाशक स्तोत्र का पाठ करिए और शिव जी के मंदिर को धोने का काम करिए। अगर हो सके तो विवाह के बाद चतुर्दशी का व्रत, महा जो शिवरात्रि आती है प्रत्येक महीने की मासिक शिवरात्रि, उसका भी व्रत आपके लिए यथोचित होगा। इतनी सारी चीजें। इस कुंडली के लिए अंक में सदैव ही आठ संख्या बहुत अच्छा रहेगा। दिशा इस कुंडली के लिए धन कमाने के लिए अगर आप चाहें तो पूरब बहुत अच्छा है। राशियां कुंभ और मिथुन की बहुत अच्छी हैं। विवाह करने के लिए मैंने राशि बता रखी है। दिन इस कुंडली के लिए शुक्रवार और शनिवार का किसी भी कार्य को करने के लिए अच्छा रहेगा। बुध, सूर्य और शुक्र की दशा के साथ शनि की दशा में कोई भी अच्छा और धार्मिक मांगलिक कृत्य किया जा सकता है। इसके साथ साथ इस कुंडली में रिकॉग्निशन, मेहनत, पराक्रम के बाद परिणाम थोड़ा देर से मिलेगा। ये आपकी कुंडली है। थोड़े विलंब से आज कार्यक्रम बना रहा हूं, विलंब हो गया है, लेट हो गया हूं, इस वजह से जल्दी में हूं। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।